अस्सलाम स्टूडेंट्स लैब सेशन नाइन में हम पीएचपी का एक इंट्रोडक्शन देखेंगे। पीएचपी हम बेसिकली डायनामिक वेबसाइट्स को डेवलप करने के लिए या डिज़ाइन करने के लिए यूज़ करते हैं। अब तक आपने H T M L C S S JavaScript को यूज़ करते हुए जो भी वेबसाइट डेवलप की थी वो एक स्टैटिक वेबसाइट थी। ठीक है, स्टैटिक वेबसाइट और डायनामिक वेबसाइट का डिफरेंस मैंने पहले भी आपको बताया था। स्टैटिक वेबसाइट ऐसी वेबसाइट होती है जिसका कंटेंट चेंज नहीं होता, जिसके बैकएंड पे कोई डेटाबेस भी इन्वॉल्व नहीं होता, आप जितनी दफ़ा भी उसको रिफ़्रेश करते हैं वो एज इट इज़ रहती है। बट जब हम बात करते हैं डायनामिक वेबसाइट की, ऐसी वेबसाइट जो कि जिसमें डेटाबेस भी इन्वॉल्व होता है और जिसमें आप आप फर्दर ऑपरेशंस डेटाबेस के परफॉर्म कर सकते हैं। सो डायनामिक वेबसाइट्स बनाने के लिए हम यहाँ पर जो लैंग्वेज यूज़ करेंगे दैट इज़ पीएचपी, ठीक है। और uh, इसका एक आपको मैं इंट्रोडक्शन बताऊंगी और ये इसके बेसिकली टास्क्स हैं। So before moving towards lab tasks मैं आपको कुछ स्टेप्स बता रही हूँ कि आपने पीएचपी को किस तरह से स्टार्ट करना है, राइट। सो ये लेक्चर है पीएचपी के इंट्रोडक्शन का। आप फ़ौरन से स्टार्ट नहीं करते हैं पीएचपी के, आपके सबसे पहले आपके पास एक सर्वर होना चाहिए, ठीक है। सो हम यहाँ पे जो सर्वर यूज़ कर रहे हैं वो XAMPP है, that is X A M double P, XAMPP server. इसको यूज़ करने के लिए आपने सबसे पहले इंटरनेट से XAMPP Server को इंस्टॉल करना होता है। देन ये लिंक है, इस लिंक पे आपने जाना है। बेसिकली इस लिंक पे जब आप जाएंगे तो आपके पास XAMPP का सेटअप है जो आपने डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है। सो, जब आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे अपने ब्राउज़र पे, ये आपके पास डिफरेंट आपके पास XAMPP के वर्जन्स आएंगे, राइट। सो आप यहाँ पे कोई सा भी वर्जन अपने पास डाउनलोड कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे जो XAMPP के यहाँ पर ये जो इसके वर्जन्स हैं ये विंडोज़ के वर्जन्स हैं, राइट। यहाँ पर इसके पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम लिनक्स के वर्जन्स हैं जो कि हमारे लिए यूज़फुल नहीं है फॉर नाउ। विंडोज़ पे इसके ये बेसिकली 7.4 आप कर सकते हैं, 8 कर सकते हैं। आपने इसमें से seven point four is right now recommended, आप इसको यहाँ से जाके आपने डाउनलोड करना है, राइट। सो, जब आप इसको डाउनलोड कर लेंगे तो आप डाउनलोड करेंगे सी ड्राइव में। मोस्ट ऑफ द टाइम हम इसको डाउनलोड जब ये हो जाता है इस फोल्डर में, देन आप उसको इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल जब आप कर लेंगे, इंस्टॉल करने के बाद लेट्स सपोज मैंने यहाँ पे सी ड्राइव में इसकी लोकेशन सेट की थी। सो यहाँ पे मेरे पास इस तरह से XAMPP का एक फोल्डर खुद ब खुद क्रिएट हो जाएगा। इस फोल्डर में जब आप जाएंगे तो आपके पास यहाँ पर फर्दर बहुत सारे फोल्डर्स हैं। सो, जैसे पहले मैंने आपको स्टैटिक वेबसाइट बताई थी एच टी एम एल की या सी एस एस या जावा स्क्रिप्ट से रिलेटेड जो भी वेबसाइट्स हम डेवलप करते थे उसके लिए हमेशा से मैंने आपको फर्स्ट स्टेप जो बताया था वो ये था कि आपने एक फ़ोल्डर कहीं पर भी क्रिएट करना है और उस फोल्डर में अपनी वेबसाइट को जाके सेव करना है। बट फॉर PHP websites आपने यहाँ पर XAMPP के फोल्डर में जाने के बाद एच टी डॉक्स के फोल्डर में जाना होता है, ठीक है। और एच टी डॉक्स के फोल्डर पर जाके आपने अपने प्रोजेक्ट के लिए एक फोल्डर क्रिएट करना होता है। Let's suppose यहाँ पे मैंने डेमो के नेम से किया है, एग्जाम्पल के नेम से किया है, राइट। सो यहाँ पर मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेती हूँ PHP demo के नेम से, राइट। ये मैंने खुद से फोल्डर क्रिएट किया है, ये एम्प्टी फोल्डर है। सो uh, अब यहाँ पर जो भी मैं वेबसाइट क्रिएट करूँगी वो वेबसाइट मैं यहाँ इस फोल्डर में ऐड करूँगी। सो it is mandatory कि आपने जो भी वेबसाइट अपनी बनानी है वो XAMPP के फोल्डर में, एच टी डॉक्स के फोल्डर में जाके एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है और उस फोल्डर में आपने जाके सेव करनी है, राइट right? ये फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप ये है कि जब भी आपने आ, अपने पास PHP की वेबसाइट को ब्राउज़र पर रन करना है, सो उसको रन करने के लिए आपने सबसे पहले XAMPP के सर्वर को आपने ऑन करना होता है। सो उसके लिए जो तरीका है वो ये है कि आपने इसी XAMPP के फोल्डर में आपने रहना है और फोल्डर में रहने के बाद यहाँ पे आप देखें आपके पास एक ऑप्शन आ रहा है XAMPP control का, राइट। ये XAMPP control का जो यहाँ पे एग्जी फाइल है, आपने इसको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस टाइप की विंडो ओपन होगी। इस विंडो में आपके पास अपाची सर्वर है, you have my S Q L, ठीक है। इन दोनों को यहाँ पर let's suppose मेरे पास स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है, which means ये ऑलरेडी रनिंग स्टेट में है, ठीक है। ये ग्रीन कलर का है, इस मीन्स ये रनिंग स्टेट में है। जब आप इसको पहली दफा में चलाएंगे तो आपके पास यहाँ पर स्टार्ट लिखा हुआ आ रहा होगा, तो आपने दोनों स्टार्ट के बटन को क्लिक करके स्टार्ट कर लेना है। Let's suppose मेरे पास यहाँ पे फाइल जिला अभी स्टॉप हुआ हुआ है, अभी मुझे इस, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है तो ये स्टॉप है, लेकिन वंस इन टाइम अगर मुझे इसकी रिक्वायरमेंट होगी तो मैं यहाँ स्टार्ट का बटन प्रेस करके इसको स्टार्ट कर लूंगी, राइट। सो आपने पहला स्टेप जो करना है वो फोल्डर क्रिएट करना है। सेकंड स्टेप आपने XAMPP control के थ्रू आपने अपनी ये जो XAMPP का सर्वर है अपाची का और my S Q L का, उन दोनों को आपने स्टार्ट कर लेना। So these are the two steps, most important steps हैं। अब थर्ड स्टेप ये है कि आपने यहाँ पे अपने पास जो ओपन करना है ड्रीम वीवर और ड्रीम वीवर ओपन करने के बाद अब यहाँ पे जो डिफरेंट फाइल की टाइप्स हैं आपने यहाँ पे PHP को सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये आपने सेलेक्ट कर लिया। मीन फॉर now मैं यहाँ पे ये जितना भी कोड है इसको मैं यहाँ से हटा रही हूँ और अब हम आ जाते हैं अपने इस लेक्चर पे। सो, यहाँ पे पहला स्टेप मैंने आपको बता दिया कि आपने इंस्टॉल करना है XAMPP के सर्वर को। Then आपने जितनी भी फोल्डर्स हैं वो अपनी जो भी आपके प्रोजेक्ट की फाइल्स हैं वो आपने XAMPP में एच टी डॉक्स के फोल्डर में जाके जो कि XAMPP में XAMPP के फोल्डर में एग्जिस्ट करता है, जैसे मैंने ये स्टेप्स आपको पहले से बता दिए हैं, right. Then you have to go to the Dreamweaver और ड्रीम वीवर में जाने के बाद अब आपने PHP का कोड लिखना है। सो, uh, बिल्कुल जिस तरह से हम लोग प्रोग्रामिंग में मेन uh, फंक्शन लिख रहे होते हैं और उसकी बॉडी डिफाइन करते हैं, सिमिलरली यहाँ पे PHP का कोड स्टार्ट होता है लेस देन का सिंबल, क्वेश्चन मार्क का सिंबल, PHP आप लिखेंगे and in between that you can write your code. और आपने जब इसको एंड करना है, स्टार्ट भी ये क्वेश्चन मार्क से होगा और एंड भी क्वेश्चन मार्क से होगा और ग्रेटर देन का सिंबल आ जाएगा, right. So this is the syntax that you have to follow to write any PHP code. Then let's begin. यहाँ पे फर्स्ट एग्जांपल है जिसमें हमने इको करवाया है हेलो वर्ल्ड को। इको बिल्कुल जैसे आप सी प्लस प्लस में सी आउट की स्टेटमेंट को यूज करते हैं to print anything on the screen. So यहाँ पर PHP में स्क्रीन पे कुछ भी डिस्प्ले आपने करवाना है तो उसके लिए आप इको लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप लिखेंगे in inverted commas what the string that you want to display. जो भी मैसेज आपने डिस्प्ले करवाना है वो इको की स्टेटमेंट को यूज करते हुए करना है, ठीक है। उसके बाद वही XAMPP का सर्वर आपका ऑन होगा एंड then XAMPP का सर्वर आप फौरन जैसे ही आपको पता है कि आपने PHP का कोड लिखना है आप उसी वक्त XAMPP के सर्वर को ऑन कर लें, राइट। अब आपने let suppose ये कोड मैं यहाँ पर भी लिख लेती हूँ। ये सिंपलेस्ट एग्जाम्पल है, राइट। अच्छा, ये कोड मैंने यहाँ पे लिख लिया। कंट्रोल एस करेंगे। कंट्रोल एस करने के बाद यहाँ पर मैंने PHP demo के नेम से जो फोल्डर बनाया था वहाँ पे जाके मैंने इसको सेव करना है और मैं यहाँ पे डेमो के नेम से ये जो फाइल है PHP की उसको सेव करवा रही हूँ। सेव कर दिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे ये जो मैंने फोल्डर यहाँ पर सबसे पहले आप जाएंगे एच टी डॉक्स में। एच टी डॉक्स में हम देखते हैं कि जो हमने फाइल PHP demo में ऐड करवाई थी वो यहाँ पर सेव हो गई है, राइट। सो अब यहाँ पर आपने जब इस फाइल को रन करना है तो यहाँ पे आप आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है। आपने जाना है सिंपली ब्राउज़र में, राइट। ब्राउज़र पर जाने के बाद यहाँ पर आप लिखेंगे लोकल होस्ट, राइट। सिंपल अगर आप लोकल होस्ट लिखेंगे तो आपके पास ये विंडो ओपन हो जाएगी, राइट। सो आपने करना ये है कि लोकल होस्ट लिखने के बाद यहाँ पर आपने लिखना है उस फोल्डर का नाम जहाँ पे आपका आ, आ, जो भी फाइल एग्जिस्ट करती है। सो मैंने PHP डेमो के नेम से ये बनाया था फोल्डर, ये हमने लिख लिया। अब आप यहाँ पे देखें कि उस फोल्डर में जो भी आपकी PHP की फाइल्स हैं वो यहाँ पर आ गई हैं, राइट। ये आपके पास demo dot P H P के नाम से ये जो मेरे पास फाइल है वो है PHP demo के नेम से, यहाँ पर इसका लिंक आ गया। सो अब अब मैं इस यहाँ पर क्लिक करूँगी तो मेरे पास आउटपुट आ गया P, hello world, right. So इस तरह से आपने अपने पास PHP का जितना भी कोड है वो इस तरह से आपने अपनी वेबसाइट को रन करना है। Let's suppose अगर कुछ स्टूडेंट्स के पास लोकल होस्ट नहीं चल रहा होता तो आपने मुझे डायरेक्टली कम्युनिकेट करना है कि मिस मेरे पास नहीं चल रहा। समटाइम्स होता ये है कि, आ, आ, कि लैपटॉप्स में हमारे पास सिस्टम में स्काइप भी इंस्टॉल होता है, हमारे पास जूम भी इंस्टॉल होगा, कुछ स्टूडेंट्स के पास टीम वीवर इंस्टॉल होगा। सो, बहुत सारे हमारे पास जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो जो आपके सिस्टम में डिफरेंट पोर्ट्स पर रन कर रहे होते हैं, राइट। सो समटाइम्स हम जो सॉफ्टवेयर रन करना चाह रहे होते हैं वो uh, उस उस पोर्ट नंबर पे ऑलरेडी कोई ना कोई एप्लीकेशन रन कर रही होती है, लेट सपोज स्काइप की या कोई और। सो, हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे आपने क्या करना है एटी एटी लिख दें, देन उसके बाद आप यहाँ पर अपने लेट सपोज यहाँ पे PHP demo, मैं आपको, मेरे पास तो ये एप्लीकेशन रन कर गई है क्योंकि मेरे पास इस पर्टिकुलर पोर्ट पे कोई भी दो एप्लीकेशंस रन नहीं कर रही, लेकिन अगर इन केस आपके पास ये इशू आता है तो आप ये पॉसिबिलिटीज़ हैं जो आप ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने कॉलन लगाया, ठीक है, 8080 पर नहीं चलता, आप 8082 कर लें, 8086 कर लें। स्टिल अगर आपके पास ये एप्लीकेशन रन नहीं होती तो जस्ट इन्फॉर्म मी और मैं स्क्रीन शेयर करके uh, आपको बता दूंगी कि क्या इशू है और उसको हम रिजॉल्व कर लेंगे। सो, ये तरीका है PHP के कोड को रन करने का। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे, that is example number two. Example number two में आ, हम यहाँ पे आ, जो देखेंगे कि अभी यहाँ पर मैंने जो कोड आपको बताया है वो सिंपल कोड लिख दिया है, लेकिन अगर आपने HTML में इस कोड को लिखना है तो आप क्या करेंगे, सिंपल ये बॉडी में जाके आपने ये PHP का कोड लिख देना है, राइट। सो सेम उसी तरीके से आपने इस एप्लीकेशन को रन करना है। और अब हम बात करते हैं PHP के कमेंट्स की, राइट। PHP के कमेंट्स में हम क्या करते हैं कि कमेंट अगर आपने देना है तो आप अपने कोड के आगे डबल स्लैश डाल दें तो it will बिकम अ कमेंट, ठीक है। अब ये क्या बन गया है, कमेंट बन गया है। ये सिंगल लाइन कमेंट है। इसी तरीके से अगर आपने, अ, ये, ये आपके पास इसी तरह से अगर आपने सिंगल लाइन कमेंट देना है तो आप यहाँ पे हैश का सिंबल भी यूज़ कर लेंगे तो वो भी आपके पास, अ, सिंगल लाइन कमेंट ही होगा, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको ट्राई करके बता देती हूँ, ठीक है। अ, ये हो गया आपका कमेंट्स का सेक्शन। फिर उसके बाद मल्टी लाइन कमेंट की बात करते हैं कि समटाइम्स हमारे पास, अ, मल्टीपल, अ, लाइंस होती हैं जिनको हमने, अ, एज अ कमेंट ट्रीट करना होता है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, स्लैश स्टैरिक और स्टैरिक स्लैश पे आपने एंड करना है। Let's suppose अगर मैं कहती हूँ कि ये कंप्लीट कोड मे-, मेरे लिए यूजफुल नहीं है फॉर now, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लगाएंगे स्लैश स्टैरिक, ठीक है, और एंड करने के लिए स्टैरिक स्लैश। तो ये हाँ, आपके पास जो है ना ये कोड, अ, अभी एज अ कमेंट ट्रीट होगा, अ, ठीक है। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल्स पे जाते हैं। अब हम बात करते हैं वेरिएबल्स की, ठीक है। बिल्कुल जैसे जावास्क्रिप्ट में हम वेरिएबल्स की टाइप्स डिफाइन नहीं करते, PHP में भी वेरिएबल्स की टाइप्स हम डिफाइन नहीं करते। Let's suppose आप सी प्लस प्लस की बात करें तो सी प्लस प्लस में हम integer, float, char, string, we have different data types, but यहाँ पे डेटा टाइप्स हम नहीं बताते। हम क्या करते हैं कि हम यहाँ पर डॉलर का सिंबल लिख देते हैं जो भी वेरिएबल है उसके नेम के साथ। Let's suppose मेरे पास एक वेरिएबल है टी एक्स टी, सो इस वेरिएबल के नेम के साथ मैंने डॉलर लगा दिया which indicates that this is a variable. और ये यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिंग, अ, अ, स्टोर करवाई है डबल कोटेशन में, और मेरे पास यहाँ पर एक और, अ, let's suppose मैंने कोई इंटीजर वैल्यू है उसमें 5 स्टोर करवा दिया, एक, अ, एक फ्लोट टाइप की वैल्यू है यहाँ पे 10.5। सो यहाँ पे आप देखें कि ये मेरे पास एक फ्लोट वैल्यू है, ये मेरे पास एक इंटीजर वैल्यू है, ये स्ट्रिंग वैल्यू, लेकिन यहाँ पर जो वेरिएबल्स को लिखने का सिंटैक्स है वो बिल्कुल सेम है, which shows के हम कहीं पर भी PHP में वेरिएबल की टाइप को नहीं लिखते हैं। अब, अब यहाँ पे हम किस तरीके से प्रिंट करवा सकते हैं। Let's suppose यहाँ पर मैंने एक, अ, वेरिएबल ले लिया है डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का, ठीक है, और यहाँ पर मैंने, अ, एक इको करवा दिया है I love और डॉलर टी एक्स टी, ठीक है। तो इसका जो आउटपुट आएगा, और आप इसको इस तरह से लिख लें या आप इसको कॉन्कैटिनेट करके लिख लें। कॉन्कैटिनेट करने का जो मतलब है वो ये है कि अब आपने इस स्ट्रिंग के साथ इस वाले डेटा जो भी वेरिएबल है उसके, अ, उसमें जो भी वैल्यू है उनको कॉन्कैटिनेट कर दिया। सो इस तरह से भी आपके पास सेम आउटपुट आएगा, that will be I love W three schools dot com, और इस तरह से भी आपके पास सेम आउटपुट आएगा।
नाउ हमारे पास एक और एग्जांपल है दो नंबर्स को ऐड करवाने के लिए। Dollar x is equals to five, dollar y is equals to four और echo dollar dollar x plus dollar y. अच्छा, ये आप देखें कि यहाँ पे मैंने स्पेस दी है, सो it is mandatory कि यहाँ पे डॉलर एक्स के बाद आप यहाँ पे स्पेस दें, प्लस के बाद स्पेस दें और फिर डॉलर वाई लिखें, अदरवाइज आपके पास रिजल्ट नहीं आएगा। इसको भी हम ट्राई करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर मैंने स्पेस नहीं भी दिया तो स्टिल the program will work. मैंने ये सेव किया, सेव करने के बाद अगेन ब्राउज़र पे जाके इसको रन किया तो मेरे पास रिजल्ट आ गया nine, right. This is how you can initialize variables in PHP. अब हम बात करते हैं डिसीजन स्टेटमेंट्स की uh, या कंडीशनल स्टेटमेंट्स की। सो, यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल लिया है डॉलर ओवर टाइम के नेम से, वहाँ पे मैंने इनिशियलाइज करवाया है सिक्सटी। मैंने कहा कि अगर ओवर टाइम जो है वो less than equals to fifty है तो uh, जो डॉलर पे underscore A M T twelve hundred और जो मेडिकल के अलाउंसेस हैं वो हंड्रेड हैं और टोटल पे का अमाउंट क्या हो जाएगा आपके पास, आ, इन दोनों को हमने सिंपल प्रिंट करवा लिया है। एल्स if अगर ये कंडीशन फॉलो नहीं होती तो एल्स if में आके आपके पास जो वैल्यू है वो डिफरेंट हो जाएगी। Let suppose यहाँ पे टू हंड्रेड और फिफ्टीन हंड्रेड, टू थाउजेंड और फिफ्टीन हंड्रेड है, right. So this is how you can work with conditional statements. अब ये हमारे पास एक और एग्जाम्पल है, मैंने एक वेरिएबल ले लिया है डॉलर एज के नेम से और इसको इनिशियलाइज करवा दिया है सेवनटीन से। If dollar age is less than equals to seventeen, अगर less than equals to seventeen है तो you are not allowed to drive, otherwise you, you can, you can drive, because हम सेवनटीन से ग्रेटर uh, जो एज के मेंबर्स हैं या पर्सनस हैं उनको हम अलाउ करते हैं फॉर ड्राइविंग, राइट। तब then we have another topic that is switch statement, जिसे हम स्विच केस भी कह रहे होते हैं। सो, अगर आपने स्विच केस के साथ काम करना है तो इसमें आ, आप करते ये हैं कि let's suppose मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल ले लिया डॉलर फेवरेट कलर के नेम से, उसको इनिशियलाइज करवा दिया है रेड से। मैंने यूज़र से नहीं लिया, मैंने इसको इनिशियलाइज करवा दिया है और इस वेरिएबल को मैंने स्विच केस में से पास कर दिया है। अब यहाँ पे मैंने केसेस लिख दिए हैं, case let suppose red, blue, green, yellow, whatsoever, right. फिर उसके बाद मैंने इको करवा दिया एंड you know कि यहाँ पे ये जो भी वैल्यू उसके अंदर स्टोर होती है वो यहाँ पे केस के साथ लिखी हुई वैल्यूज़ के साथ कंपेयर होती है। जहाँ पे ये वाली वैल्यू जिस केस से मैच कर जाती है उस केस में लिखी हुई स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होती हैं, राइट। और उसके बाद ये केस ब्रेक हो जाता है। सो रेड ये है, इसके साथ कंपेयर होगा, इसके साथ कंपेयर होगा, फर्स्ट टाइम ये इसके साथ कंपेयर होगा तो value will become same. So यहाँ पे your favourite colour is red print हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा हम बात करते हैं डिफ़ॉल्ट केस की। डिफ़ॉल्ट केस में अगर इन सब केसेस ये सब लेट सपोज फॉल्स हो जाते हैं, सो इस केस में आपके पास डिफ़ॉल्ट केस रन होगा, सो इस तरीके से आ जाएगा। Now let's discuss PHP loops.
Dollar x is equals to one, ठीक है, ये पहले आपके पास वाइल का लूप है और while dollar x is less than equals to five, उस लेस देन इक्वल्स टू फाइव तक, यानी कि ये वन से लेकर फाइव तक एग्जीक्यूट होगा। आपने इको करवाना है, then dollar x plus plus, ये जो हम इंक्रीमेंट करवा रहे होते हैं, राइट। सो ये इसका कोड है। फिर हमारे पास do while की स्टेटमेंट है। Do while की स्टेटमेंट में भी आप सबसे पहले डू करवाते हैं और उसके बाद आप वाइल के थ्रू आप कंडीशन दे रहे होते हैं, राइट। सो यहाँ पे हमेशा से सबसे पहले हम इनिशियलाइज करवाते हैं लूपिंग वेरिएबल को। डू की स्टेटमेंट, do का आपने लिखा सिंटैक्स, फिर उसके बाद आपने इको करवा दिया, इंक्रीमेंट करवाया और इस बॉडी के बाद आपने वाइल की स्टेटमेंट को यहाँ पे लिख दिया कि वाइल में जो भी कंडीशन है, let's suppose one से लेकर फाइव तक ये लूप चलेगा। Then हमारे पास आ जाता है फॉर का लूप, ठीक है। फॉर के लूप में आपको पता है कि सबसे पहले इनिशियलाइजेशन होती है, फिर कंडीशन होती है, then आप उसको इंक्रीमेंट करवा देते हैं और इको की स्टेटमेंट के थ्रू मैंने इसको सिंपल प्रिंट करवा दिया, राइट। अच्छा, यहाँ पे यहाँ पे ब्रेक लिखा है मैंने। ये ब्रेक की स्टेटमेंट आपने एच टी एम एल में जब यूज़ की होगी तो ब्रेक की स्टेटमेंट हम इंडिविजुअल लाइन्स लाइन्स में या नेक्स्ट लाइन में प्रिंट करवाने के लिए यूज़ करते हैं। अगर मैं ये नहीं लिखूंगी तो उससे होगा ये कि यहाँ पे ये जो ज़ीरो से लेकर टेन तक लूप है वो ज़ीरो वन टू थ्री फोर एक ही लाइन में प्रिंट हो जाएगा। बट I want कि ये पहले ज़ीरो प्रिंट हो, फिर नेक्स्ट लाइन में वन प्रिंट हो, फिर टू प्रिंट हो। तो इस वजह से यहाँ पे मैंने ब्रेक की स्टेटमेंट को यूज़ किया है। अच्छा, अब हम बात करते हैं फॉर ईच के लूप की। फॉर ईच का लूप बिल्कुल उसी तरीके से काम करता है जैसे फॉर का लूप है, but there is a difference. For each का लूप हम एरेज पे काम करने के लिए यूज़ कर रहे होते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी हमने एरे के एलिमेंट्स को एक्सेस करना होता है तो हम कोई ना कोई लूप यूज़ कर रहे होते हैं, because हमने इंडेक्स बाय इंडेक्स काम करना होता है। सो, यहाँ पर PHP में जब हमने एरेज के एलिमेंट्स को एक्सेस करना होता है तो हम यूज़ करते हैं फॉर ईच लूप। सो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि साथ के साथ अब एरे का टॉपिक भी यहाँ पे कवर हो जाएगा। डॉलर कलर के नेम से हमने एरे बनाया है। यहाँ पे एरेज को जो इनिशियलाइज और डिफाइन करने के लिए कोई हम स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ नहीं करते जैसे हम सी प्लस प्लस में यूज़ कर रहे होते हैं। यहाँ पे भी बिल्कुल जैसे यूजुअल वेरिएबल्स होते हैं उसी तरीके से ही एरे को भी आप इनिशियलाइज करवा रहे होते हैं। डॉलर कलर के नेम से मैंने एक वेरिएबल ले लिया है एरेज के लिए और फिर एरे का कीवर्ड लिखेंगे एज it is, right. फिर उसके बाद यहाँ पे मेरे पास स्ट्रिंग की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। स्ट्रिंग की वैल्यूज़ के लिए मैंने रेड ग्रीन डबल कोटेशन में इस तरीके से एरे को इनिशियलाइज करवा दिया और एरे की वैल्यूज़ को प्रिंट करवाने के लिए मैंने फॉर ईच लिखा और dollar colours as dollar value, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये डॉलर कलर्स का जो एरे है उसके अंदर डॉलर वैल्यू जो है वो पॉइंट करेगी इंडिविजुअल एलिमेंट्स को। बिल्कुल जैसे हम for I is equals to one, I less than equal to ten या I less than equal to n कर रहे होते हैं, बिल्कुल यहाँ पे ये जो वैल्यू के अंदर फर्स्ट टाइम में जीरो होगा तो ये रेड को इंडिकेट करेगा, फिर वन, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, राइट। ये एक कंप्लीट एरे है और इसमें इंडिविजुअल एलिमेंट्स को जो पॉइंट आउट कर रही है वैल्यू या वेरिएबल वो वैल्यू का है, ठीक है। इको करवा देंगे डॉलर वैल्यू और नेक्स्ट लाइन, राइट। क्योंकि हम इस फर्स्ट टाइम में वैल्यू में स्टोर हो जाएगा रेड, तो यहाँ पे रेड प्रिंट हो जाएगा, सेकंड टाइम में ग्रीन प्रिंट हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे हमारे पास इंक्रीमेंट का कोई ऑपरेटर नहीं है फॉर ईच के लूप में, इटसेल्फ ये खुद ब खुद इंक्रीमेंट होता रहता है, ठीक है। सो समझ में आ गया है। आप यहाँ पर फॉर का लूप भी लिख सकते हैं, बट जो रिकमेंडेड है वो स्ट्रिंग की वैल्यूज़ के लिए फॉर ईच का लूप है। Now discuss PHP functions. PHP के फंक्शंस में uh, जो इसका सिंटैक्स है वो सिंपल ये है कि हम यहाँ पर फंक्शन का कीवर्ड लिखते हैं और उसके बाद जो भी फंक्शन है हम वो लिख देते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे राइट मैसेज का है मेरे पास, इको करवा दिया हेलो वर्ल्ड का, ये मेरे पास एक फंक्शन है। और ये आपको पता है कि फंक्शन कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होता जब तक कि फंक्शन को आप कॉल ना करें। फंक्शन को इम्प्लीमेंट करने के बाद इसको कॉल करेंगे, फंक्शन का सिंपल आप नेम लिखते हैं और टर्मिनेटर लगा देंगे। ये फंक्शन आपने लिखा PHP में ही और यहीं पे फंक्शन को आपने कॉल कर दिया तो ये फंक्शन आपके पास रन हो जाएगा, जो भी आपका आपका कोड है फंक्शन में वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। ये एक सिंपल फंक्शन है। आप यहाँ पे देखें कि यहाँ पे कोई भी आर्ग्यूमेंट्स आपको नज़र नहीं आ रहे होंगे, ना तो कॉलिंग के टाइम और ना ही यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन के टाइम। सो ये एक सिंपल फंक्शन है। सो फंक्शन विद आर्ग्यूमेंट्स की बात करते हैं। फंक्शन विद आर्ग्यूमेंट्स में ये आपके पास एक फंक्शन है, ठीक है। फंक्शन मैंने बनाया है फैमिली नेम से और यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल पास किया है डॉलर एफ नेम के नेम से, ये बेसिकली आर्ग्यूमेंट है। और यहाँ पे इको मैंने करवा दिया है डॉलर एफ नेम और <clears throat> मैंने यहाँ पे नेक्स्ट बार ब्रेक का जो स्टेटमेंट है वो यूज़ कर लिया है। सो, आपको ये बात भी पता है कि आप एक फंक्शन को मल्टीपल टाइम्स कॉल कर सकते हैं, जितने टाइम्स भी आपने कॉल करना हो आप कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने फैमिली नेम के, के नाम से ये जो फंक्शन बनाया था इसको कॉल किया और उसमें से जेनी को मैंने पास किया है, ठीक है, वैल्यू। अब ये जेनी जो है ये एफ नेम में आके स्टोर हो जाएगा और यहाँ पे जो वैल्यू आएगी यहाँ पे आ जाएगी जेनी की, राइट। जब नेक्स्ट टाइम में मैंने इस फंक्शन को कॉल किया तो मैंने यहाँ पे हैगी मैंने यहाँ पे पास किया है ऐसा, तो यहाँ पे एफ नेम में हैगी आ जाएगा। इसी तरीके से मैंने डिफरेंट वैल्यूज़ के, के थ्रू सेम फंक्शन को कॉल किया है, ठीक है। तो बताने का जो मेन पर्पज़ है वो ये है कि you can call a function as many times as you want by passing different values through the function. इसी तरह से हम डिफरेंट uh, जितने आर्ग्यूमेंट्स पास करना चाहें फंक्शन में से पास कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे फैमिली नेम में से किया था, अब मैंने एफ एफ नेम लिखा है और ईयर लिखा है, राइट। सो यहाँ पर मैंने जब इस फंक्शन को कॉल किया तो फर्स्ट वाला स्ट्रिंग जो है वो एफ नेम में स्टोर हो जाएगा और जो सेकंड वाला स्ट्रिंग है वो सेकंड वाले वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा।
एरेज जैसे भी मैंने पहले भी आपको बताया, अभी फॉर ईच के लूप में सिंपल एरेज में आपने ये करना होता है कि एरे का आप नाम लिखते हैं, एरे का कीवर्ड यूज़ करते हैं, फिर उसके बाद डबल कोटेशन में आप यहाँ पर जो भी आपने एरे में वैल्यूज़ स्टोर करवानी है आप वो लिख देंगे। सो यहाँ पे बिल्कुल जैसे आपको पता है सी प्लस प्लस आपने पढ़ी है, सी प्लस प्लस पे भी एरे की जो भी वैल्यूज़ होती हैं वो एक पर्टिकुलर इंडेक्स पे लाई कर रही होती हैं। Let's suppose first value zeroth index पे होगी, सेकंड वैल्यू फर्स्ट इंडेक्स पे होगी, थर्ड वैल्यू सेकंड इंडेक्स पे होगी, राइट। सो इसी तरह से इको करवा दिया मैंने I like dollar zero, dollar zero की अगर मैं बात करूं तो वॉल्वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, डॉलर वन की मैं बात करूं तो बी एम डब्ल्यू यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, और उसके बाद डॉलर, डॉलर कार्स और सेकंड इंडेक्स की बात करूं तो टोयोटा यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। और इन सबको मैंने कॉन्कैटिनेट किया है, डॉ-, डॉट के बाद मैंने यहाँ पे, अ, अ, कॉमा लाना था, सो मैंने यहाँ पे डबल कोटेशन में कॉमा लिख दिया, then concatenation किया। यहाँ पे कॉन्कैटिनेट करने के लिए हम डॉट का सिंबल यूज़ करते हैं, ठीक है। सो ये these are the fundamental concepts के आपको पता होना चाहिए वेरिएबल डिक्लेयर कैसे होते हैं, वेरिएबल को इनिशियलाइज कैसे करवाते हैं, कंडीशनल स्टेटमेंट्स क्या हैं, लूप्स कैसे लगेंगे, then, अ, मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि फंक्शंस क्या होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं फॉर्म हैंडलिंग की कि फॉर्म हैंडलिंग में हमारे पास क्या कॉन्सेप्ट है। अभी तक हमने फॉर्म्स का कॉन्सेप्ट इसमें नहीं देखा। तो फॉर्म्स के लिए जो आपके पास दो मेन कॉन्सेप्ट हैं, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए dollar underscore get and dollar underscore post का जो वेरिएबल है इसका क्या मकसद है, ठीक है। सो ये, अ, डॉलर अंडरस्कोर गेट आप जब भी फॉर्म बना रहे होते हैं और फॉर्म को आप सबमिट करवाते हैं, फॉर्म, अ, को सबमिट करवाने के लिए ये बेसिकली यहाँ पे हम, अ, जो भी डेटा, अ, फॉर्म में से पास हो रहा होता है उसकी, उसको कलेक्ट करने के लिए, जैसे dollar underscore get, dollar underscore post are use to collect data, uh, from the form. जो फॉर्म let's suppose आपने इसके अंदर टेक्स्ट बॉक्सेस थे, टेक्स्ट बॉक्सेस में आपने कुछ डेटा रखा और उसको, उसके बाद मैंने सबमिट का बटन फॉर्म पे क्लिक, अ, प्रेस किया, तो उसके बाद जो भी डेटा फॉर्म्स में लिखा हुआ था उसको कलेक्ट करने के लिए हम डॉलर अंडरस्कोर गेट और डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट यूज करते हैं। दोनों का पर्पस सेम है बट थोड़ा सा डिफरेंस है उनमें। तो हम डिफरेंस देख लेते हैं। डॉलर अंडरस्कोर गेट का डिफरेंस क्या है कि there are two ways. सबसे पहले ये है कि ये आपके पास, अ, अ, सिंपली सबसे पहली चीज़ तो ये है कि 1024 मैक्सिमम कैरेक्टर्स को ये ले सकता है, और ये इमेजेस वगैरह जैसे आपने देखी होंगी गूगल पे डिफरेंट इमेजेस होती हैं, राइट। अगर यहाँ पे मैं बात करूँ, यहाँ गूगल मैं अपने पास ओपन करती हूँ और मैं यहाँ पर Let's suppose मैंने यहाँ पे विंडोज़ 10 लिखा था, सर्च किया था और मैंने इस पे क्लिक किया। इस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखें कि आपके पास यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन आ रही है। ये इंफॉर्मेशन इस इमेज से रिलेटेड है, राइट। इस इमेज का नेम है, इस इमेज का साइज़ है, इस इमेज का एड्रेस है। अच्छा, इस, इस इमेज का एड्रेस और इसका नेम ये सब पब्लिक है और ये पब्लिक है, ये अगर किसी को सबको पता चल भी रहा है तो इससे कोई ये कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है जो कि प्राइवेट इंफॉर्मेशन हो या ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है कि जो सब लोगों से शेयर ना की जा सके, ठीक है। सो अब यहाँ पे मैंने आ, अब यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है जो बहुत मेन मेन और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि जब भी आपने सेंसिटिव इंफॉर्मेशन पास करनी होती है, let's suppose आपने एक फॉर्म बनाया और उसमें आपने पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड या सी एन आई सी की डिटेल्स हैं ऐसी जो आप पब्लिकली शेयर नहीं कर सकते, तो इस केस में आप गेट का मेथड कभी भी यूज़ नहीं करेंगे, राइट। क्योंकि गेट का मेथड जब जब आप यूज़ करेंगे तो किसी भी फॉर्म की कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको आ, ये जो यूआरएल है किसी भी वेबसाइट का, ये यूआरएल ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर डिस्प्ले हो जाती है जब भी आप गेट का मेथड यूज़ करते हैं, ठीक है। सो ये मेरे पास एक एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल में सिंपल आ, ये एक फॉर्म बनेगा। इस फॉर्म में आपने यूज़र का नेम लिया है, एड्रेस लिया है, जेंडर लिया है, ये फॉर्म बन जाएगा। और इसमें हमने बेसिकली दो पेजेस बनाए हैं। फर्स्ट पेज मैंने बनाया है इंडेक्स के नाम से, आपने इंडेक्स के नेम से एक पीएचपी का पेज बनाना है, ठीक है। उसमें पूरी कोडिंग जो आपकी होगी वो होगी इस फॉर्म की, ये फॉर्म डिज़ाइन हो जाएगा। दूसरा पेज आपने बनाना है user data dot P H P, ठीक है। और उसमें आपने क्या करना है कि सबसे पहले अब मैंने ये किया है कि ये जो आपने टेक्स्ट बॉक्सेस बनाए हैं उनके डेटा को आपने गेट करना है, ठीक है। गेट करने के बाद आपने इनको सिंपल प्रिंट करवा देना है वाइल यूजिंग इको स्टेटमेंट। तो अब यहाँ पर आपने इस कोड के थ्रू इस कोड के थ्रू आपने सारा फॉर्म डिजाइन कर लिया। Then अब आप आ गए user data dot P H P पे। User data dot P H P पे आपने सबसे इको करवाना है your name is concatenate dollar underscore get का ये जो फंक्शन है ये आपने कैपिटल लेटर्स में लिखना है और अब यहाँ पे आपने पास कर देना है ये नेम एड्रेस, ठीक है। ये नेम और एड्रेस क्या है और ये जेंडर क्या है, यहाँ पे हम ये देख लेते हैं कि यहाँ पे मैंने जो एक लिया है नेम, ठीक है। ये जो नेम के लिए मैंने टेक्स्ट बॉक्स लिया है type is equals to text, इसका नेम मैंने रखा है नेम ही, राइट। Then मैंने एड्रेस के लिए जो टेक्स्ट बॉक्स लिया है वो मैंने उसका भी नेम रखा है एड्रेस। और इसी तरीके से जो जेंडर है, जेंडर के लिए जो मेल के लिए मैंने, अ, रेडियो बटन लिया है उसका नेम रखा है मैंने जेंडर, और फीमेल के लिए भी जो मैंने, अ, रेडियो बटन लिया है उसका नेम भी मैंने रखा है जेंडर, ठीक है। सो बेसिकली ये जो नेम है, ये नेम हम यहाँ पर गेट के मेथड में से पास करते हैं और सिंगल कोटेशन यहाँ पर हम लगाएंगे, नेम, एड्रेस, जेंडर, ठीक है। सो यूजर ने जो भी टेक्स्ट बॉक्स में लिखा होगा वो यहाँ पे सबसे पहले आपके पास आएगा your name is, फिर उसके पास आएगा your address is, जो भी आपने टेक्स्ट बॉक्स में नेम लिखा है वो यहाँ पे कॉन्कैटिनेट होकर आ जाएगा, और सिमिलरली एड्रेस एंड जेंडर, बिल्कुल जिस तरह से यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि फॉर्म में क्या, अ, चेंजेस होंगी, ठीक है। ये फॉर्म है। अब यहाँ पर मेरे पास एंड में एक सबमिट का बटन है। सबमिट के बटन में यहाँ पे देखें कि मैंने सिंपल लिखा है value is equals to submit, और उसके बाद सिंपल इस फॉर्म में अगर आप आएंगे यहाँ पर तो form action is equals to, यानी कि जब ये सबमिट होगा, जब ये फॉर्म सबमिट होगा या सबमिट का बटन प्रेस होगा तो बेसिकली कौन सा एक्शन परफॉर्म होगा। एक्शन ये परफॉर्म होगा कि user data dot P H P का पेज कॉल हो जाएगा, ठीक है, जो कि हमने यहाँ पर बनाया है नीचे। उसके बाद किस मेथड के थ्रू आप डेटा को गेट करेंगे, गेट मेथड के थ्रू हम करेंगे, ठीक है। सो अब यहाँ पर आप देखें कि जैसे ही आपने डेटा को, आ, गेट किया तो गेट करने के बाद इस यूआरएल को अगर आप थोड़ा सा गौर से देखें तो यूआरएल में आपके पास user data name is equals to Sara and address is equals to London and gender is equals to female. जब मैंने गेट का मेथड यूज किया तो यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्सेस में जितनी भी वैल्यूज मैंने एंटर की थी वो सब यूआरएल में आ रही हैं, which is not a good way. अगर आप देखें कि आपने एक फॉर्म बनाया और उसमें यूजर का पासवर्ड है, let's suppose password user ने जो भी लिखा होगा टेक्स्ट बॉक्स में तो वो पासवर्ड यहाँ यूआरएल में आ रहा होगा। तो इस तरीके से जो आपका सेंसिटिव डेटा है अगर आप उसको गेट मेथड के थ्रू गेट करेंगे या कलेक्ट करेंगे तो उसका डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ पे आपकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन यूआरएल में आ जाएगी। सो इन केस जब हमने सेंसिटिव इंफॉर्मेशन या सिक्योर डेटा को गेट करना होता है तो हम पोस्ट का मेथड यूज करते हैं। It does not show user data in URL, so it can be used for secure data sending. There is no limit to send data. You can also send binary data like images, MS Word, PDF वगैरह भी आप यूज कर सकते हैं। सो, ये सेम वही एग्जाम्पल है, ऊपर वाली एग्जाम्पल है, लेकिन जो डिफरेंस है वो सिर्फ यहाँ पे मेथड मैंने लिख दिया है पोस्ट, और जो दूसरा चेंज यहाँ पर किया है वो यूजर डेटा में डॉलर अंडरस्कोर गेट के बजाय मैंने डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट लिख दिया है। सो let's see कि यहाँ पे क्या डिफरेंस होगा। डिफरेंस ये है कि जैसे ही इस एप्लीकेशन में वेबसाइट को आप रन करेंगे, आपके पास फॉर्म आएगा, उस फॉर्म में आप नेम, एड्रेस एंड पासवर्ड जैसे ही लिखेंगे तो होगा ये कि आपके पास यहाँ पर अब आप देखें कि आपके पास कोई भी डेटा यूआरएल में लिखा हुआ नज़र नहीं आ रहा। सो, अब आपने दो बातें लर्न की हैं कि गेट के मेथड से जो भी आप टेक्स्ट बॉक्सेस में वैल्यूज़ लिखते हैं वो यूआरएल में शो हो जाती हैं, और इन केस अगर आपके पास सिक्योर या प्राइवेट डेटा है या सेंसिटिव डेटा है, सो उस केस में आपने डेटा को कलेक्ट करने के लिए पोस्ट का मेथड यूज़ करना है। अब यहाँ पे हम कुछ वैलिडेशन की बात कर लेते हैं। ये आपके लिए यूज़फुल है जब आप प्रोजेक्ट बना रहे होंगे। मैंने एक इंडेक्स के नेम से एक पेज लिया है और यहाँ पर ये कुछ इस टाइप का फॉर्म डिज़ाइन हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही सबमिट का बटन प्रेस होगा तो ये कौन से एक्शन परफॉर्म करेगा, ये user data dot P H P का एक्शन परफॉर्म करेगा और जो भी डेटा है वो मैं पोस्ट के मेथड से बेसिकली कलेक्ट करूंगी। सो, यहाँ पे आपने दो पेज बनाने हैं सिमिलरली इंडेक्स का और user data dot P H P का, ठीक है। इस टाइप का फॉर्म बनेगा जिसमें यूजर का आप नेम लेंगे, सिटी लेंगे, पिन कोड लेंगे, ईमेल एड्रेस लेंगे, राइट। सो अब हम देखते हैं कि user data dot P H P में हमने क्या करना है। User data dot P H P में आपने सबसे पहले यूजर का नेम गेट कर लेना है और उसके बाद सिटी नेम ले लेना है। Then हमने काम ये करना है कि हमने एक स्ट्रिंग ले लिया एस के नेम से, dollar S is equal to, और इसको इनिशियलाइज करवा दिया है नल से, राइट। अगर आपके पास, क्योंकि आपको पता है कि पिन कोड जो होता है वो मैं ये कह रही हूँ कि वो सिक्स कैरेक्टर्स का होना चाहिए, सिक्स डिजिट्स का होना चाहिए। So if S T R L E N built in function है जो कि स्ट्रिंग की लेंथ के लिए होता है, dollar underscore post pin code, ये पिन कोड, अच्छा यहाँ पे ये जो नेम है, सिटी है, ये पिन कोड है, ये अगेन जो मैंने आपको बताया था कि ये टेक्स्ट बॉक्सेस के नेम है। Let's suppose यहाँ पे जो नेम का टेक्स्ट बॉक्स है उसका नेम नेम ही है, जो सिटी के लिए हमने बनाया है उसका भी नेम नेम सिटी है, सिमिलरली यहाँ पे ईमेल के लिए है और सो ऑन सो, राइट। सो यहाँ पर मैंने जो वैलिडेशन लगाई है वो सबसे पहले पिन कोड के, के टेक्स्ट बॉक्स पे लगाई है कि अगर पिन कोड लेस देन, उसकी जो लेंथ है वो लेस देन सिक्स है तो आपके पास क्या हो जाएगा, dollar S is equals to dollar string dot pin code must have six digits. अब इस लाइन में इस कोड के साथ हुआ ये है कि ये इनिशियली किस में इसमें स्टोर था, नल, तो मैंने इसमें नल स्ट्रिंग के साथ मैंने कॉन कॉन्कैटिनेट करवा दिया इस वाली स्ट्रिंग को और इको करवा दिया है डॉलर एस को। डॉलर एस में पहले क्या था? नल था। अब डॉलर एस में कॉन्कैटिनेट हो गया, pin code must have six digits और इसको हमने इको करवा दिया। इन केस अगर आपने लेट्स सपोज इस टेक्स्ट बॉक्स में लिखा है वन टू थ्री जो कि लेस देन सिक्स है, तो आपके पास ये वाला जो एरर है वो शो हो जाएगा। Else echo pin code is equals to, ठीक है, pin code is equals to आपने dollar dot dollar underscore post pin code dot B R, right. और उसके बाद आपने echo dollar email address is, इसी तरीके से अब आपने यहाँ पर सिंपल डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट और ईमेल लिख दिया। ये है हमारे पास वैलिडेशन का कोड, ठीक है। सो अगर आपने स्ट्रिंग की लेंथ के लिए या कोई भी वैलिडेशन अपने पास अप्लाई करनी है PHP पे, तो you can apply validations by this method. और अब हम देख लेते हैं कुछ लैब टास्क्स को। लैब टास्क्स आपके पास इस तरह से हैं। लैब टास्क नंबर वन में आपने एक PHP की स्क्रिप्ट लिखनी है। वन से लेकर थ्री तक में नंबर वन में आपने ये करना है कि एक एरे ऑफ नंबर्स लेना है, ठीक है। एरे ऑफ नंबर लेने के बाद आपने उनका एवरेज और मीडियन कैलकुलेट करना है। बिल्कुल जैसे मैंने आपको एरे बनाना बताया है, एरे आपने बनाना है, फिर उसके बाद उसका आपने एवरेज एंड मीडियन कैलकुलेट करना है। सेकंड एग्जांपल में आपने प्रोग्राम बनाना है जिसमें आपने चेक करना है कि कोई भी नंबर पॉजिटिव है, नेगेटिव है या जीरो है, if else if else if की स्टेटमेंट को यूज़ करते हुए। देन आपने एक फैक्टोरियल का प्रोग्राम बनाना है यूजिंग रिकर्सिव फंक्शन। अब आपके पास जो नेक्स्ट है वो सिंपल आपने फॉर के लूप को यूज़ करते हुए या वाइल या कोई भी लूप्स को यूज़ करते हुए आपने ये सिंपल सा एक पैटर्न है ट्रायंगल का, वो आपने बनाना है।